नमस्कार अदाब सस्रिकाल दोस्तों विग बॉस सीजन 15 के घर के अंदर लाइफ फीड से सबसे बड़ी खुश खबरी को लेकर आप सभी दश्कों के सामने हाजिर हैं तेजस्वी प्रकाश निकली घर की असली चैंपियन तेजस्वी प्रकाश जीस से पहले ही बन गई चैंपियन और तेजस्वी प्रकाश के चैंपियनशिप को देखकर करन कुंद्रा हुए सबसे ज़्यादा खुश क्या है बात क्या है पूरे विस्तार से बताएंगे आज के खास सिपोर्ट में लेकिन इससे पहले चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सबस्क्राइब कर लें बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें चलिए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में यही बात सबसे पहले आप सभी दर्शकों को बताना चाहते हैं दोस्तों कि बिग बॉस सीजन 15 के घर के अंदर प्रतीक सहचपाल हमला कर रहे थे तेजस्वी प्रकाश पर तेजस्वी प्रकाश के साइकल के हर एक पार्ट को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे प्रतीक सहचपाल और साथी साथ जब प्रतीक सहचपाल पूरी तरह से छीना जप्टी कर रहे थे तेजस्वी प्रकाश से तब तेजस्वी प्रकाश खूब लड़ी मरदानी तेजस्वी प प्रतीक सहचपाल को मुझ तोर जवाब देती हैं और साथी साथ इस तरह से वो घर की बन गई चैंपियन और तेजस्वी प्रकाश को तो बिलकुल भी अपने प्ले से हटा नहीं पाए और उनके सैकल को भी कुछ नहीं कर पाए प्रतीक सहचपाल और साथी साथ प्रतीक कुंद्रा को हमेशा से इसी तरीके की लड़की चाहिए थी तलाश थी और करन कुंद्रा हुए बहुत ज़्यादा खर्ज जी हाँ यह सबसे बड़ी गुड नियूज जो है वो निकल कर सामने आ रही है अब यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं दोस्तों कि प्रतीक सहचपाल और तेजस्वी प्रकाश के बीच में हाता पाई भी हुई और दोनों तरफ से हाता पाई हुई प्रतीक सहचपाल ने भी तेजस्वी प्रकाश पर हमला करने की कोशिश की और तेजस्वी प्रकाश ने भी प्रतीक सहचपाल पर हमला करने की कोशिश की अब यहाँ पर जो त तेजस्वी प्रकाश है उन्हें एडवांटेज किस बात की है तो तेजस्वी प्रकाश जो है वो पूर अकेले ही एक महिला होकर प्रतीक सहचपाल का सामना जिस तरह से वो करती है प्रतीक सहचपाल से जिस तरह से वो लड़ती है ये काबिले तारीफ होती है दोस्तों वैल त थासिल कर ली वेल आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों बिग बॉस सीजन 15 के खर के अंदर से और भी बड़ी बड़ी खबरों को साथ में लेकर आप सभी दर्शकों के सामने हाजिर होंगे बहुती जल वेल इस खबर पर आप क्या कहना चाहेंगे ये भी आप हमें अपने कमेंट के तुरू जरूर बताएं आप अपनी राय हमें जरूर बताएं वेल आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों